हेलो फ्रेंट सूरीब को एक हम एक ऑ Millennium चुर लो स्पीड एलेक्रिक स्कूटर की मतलब इसकी जो टॉप स्पीड है वह 25 km per hour तक ही रहेगी अब यह जो इस एलेक्रिक स्कूटर है दोस्तो इसका आज हम रिवीव करने वाले हैं यहाँ पे इसमें 25 km per hour की स्पीड है टॉप तो इसका मतलब इसमें कोई भी आपको खरीदने क कि जरूवत नहीं है और नहीं आपको किसी तरह के रिष्टेशन करानी की जरूवत है और इनकी जो मैनुपेक्टरिंग सेलीटी वेष्ट बेंगल के पास्श्यम वर्दमान में है और इनकी जो सभी ऐलेक्रिक स्कूटर आती है वह लो स्पीड एलेक्रिक स्कूटर है मतलब कि इनकी जो टॉप स्पीड है वो 25 किलमीटर पर आवर से ज्यादा नहीं जाती है और इससे खरीदने के बाद आपको किसी तरह की लाइसेंस और रेस्टेशन की जरुवत नहीं है इन एलेक्रिक स्कूटर्स को खरीदने की यह हमारे पास ड्रिक्स मॉडल है सिट की मैं बात ब अब बढ़ा नहीं है लेकिन एक बहुत सब्सक्राइब करने के लिए इसके लाव यहां पर एक यूइसबी पोर्ट मिलता है चार्ज करने के लिए मोबाइल और यहां पर बूट लाइट बिलता है जो की आराम से जलता है जब आप लाइट आउन करोगे तो यह भी और हो ज इंश्ट्यूमण कोंसल की सबसे बहुत करें दोस्तों हैंडल बार आपको दिखादू यहां पर लोग भी हईवाम करने का है हॉन आपको दोनों तरह मिलता है जलोग बैटन में आप देख सकते हो इंडिकेटर का यह रिवर्स मोड भी आपको मिलता है तो वह रिवर्स में आपको क्या के मिलता है बैटरी पेसेंटेज इसके साथ साथ इंडिकेटर साभी मिलते है लाइट्स वगएरा के इसके साथ आपको ट्रिप मिटर भी मिलता है और यहां पर पार्किंग का यहां पर साइन भी मिलता है रिबर्स मोड आएगा तो आर यहां पर लिखके आ सब्सक्राइब दोस्तों अबरेवल वेट कर वेट है आपका फिटी सेवन के जी का यह इसका पूरा वेट है और हाइट सिट हाइट की बात करें तो वह भी काफी लो है लो जो राइडर है जो लो है वह भी बहुत ही आराम से इस अलेक्टिक शुटर को चला सकते हैं ग्राउंड क्लियरंस आपको 180 mm का मिलता है तो कहीं भी आपको बंपर्स और पर कहीं भी दिक्कत नहीं होती इस इलेक्टिक स्कूटर को चलाने में बैटरी जो है दोस्तों वह आपको फिक्स मिलती है यहां पर आप देख सकते हो सिट की नीचे इस से प्लेस किया गया है और ल इस स्कूटर के साथ में मिलते हैं और यहां पर आप फिजिकल की के मैंने दिखाया है आप रिमोट की का बात करें यहां पर लॉक अनलॉक फाइंड माई वहिकल और इग्नीशर ओन करने का भी यहां पर फीचर मिलता है तो लॉक कर देगो आप और आपको अगर कोई एलेक् कर लेते हैं दोस्तों तो राइड क्वालिटी काफी अच्छी है स्कूटर काफी स्मूज चलती है जैसे अप थ्रोटल दो तो आराम से स्पीड एचीव कर लेती है और यहां पे आपको थोड़ा सा चलाते समय अगर आप लंबे हो ज्यादा हाइट के हो तो आपको थोड़ा की बात करो तो आराम से जो भी फ्लाइओवर्स थी वहां पर बहुत ही आराम से यह क्लाइम कर ले रहे थे तो वहां पर भी कोई ज्यादा प्रॉब्लम हुए नहीं स्कूटर को अब आपको बता देता हूं दोस्तों प्राइस की तो इस मोडल में दोस्तों चार वेजिन्ट और फिंट आते हैं तीन लीधियंाइन बैकर्टिक के साथ और एक लेड्व चे साथ और यह मेरे पास दोस्तों 2 participating है और यह 1.7 बैटтесьए यह 1.5 का आता है और जो एक लेड्य कन माइच की साथ आते है तो बैटरी की साथ आता है तो सभी की पेक्स पी बता दिया रेंज टेश्ट भी हमने किया था दोस्तों इस एलेक्टर के स्कूटर के साथ जिसमें जो रेंज दिया है वह हमें लगबग 70 किलो मेटर का दिया है और अगर आप इसे कम वाले रेंज पे जाते हैं मतलब बैटरी लगी हुई है तो उसकी रेंज आपको लगबल लगबल आप मान सकते हो कुछ साथ क्या आपका रेंज डेशन और लाइसेंस के भी जरूत नहीं है और काफी कॉलेज गोइंग स्टुडेंट और जो ऐसे आल जो इस्टुडेंट्स है लड़कियां है वो जाती है कॉलेज या स्कूल उनके लिए भी एक अच्छा अगर दोष्य जरूटर के बारे में जाना चाहते है तो आप जरूब कर सकते हैं या फिर आप हमसे इंस्ट्रगाम पे जूड़ सकते हैं लिंक आपको डिसक्शन में मिल जाएगा इस इलेक्रिक स्कूटर की दोस्तों अगर बहबात करूं कि लेना चाहिए नहीं लेना चाह हो सकता है और इसमें एक ट्विष्ट भी है जो आप मुझसे जूड़ते हैं आप मैसेज करते हैं तो मैं इस स्कूटर के बारे में कुछ इंट्रेस्टिंग चीजे भी आपके साथ सेयर करूंगा जो कि आपको इस वीडियो में नहीं पता चलिया तो उम्हीद है कि आपको यह वीडियो अच्छा लागा होगा थैंक्यों फॉर वाचिंग दोस्तों जाहिंद बंदे बात्रम चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा